नमस्कार दोस्तों, Asv Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जिस वक्त पूरी दुनिया युद्ध की चपेट में आने की कगार पर आ गई है, कब इजराइल ईरान पर हमला कर दे इसका इंतजार कर रही है, ऐसे समय में भारत ने चाइना और पाकिस्तान पर एक बड़ा बम फोड़ दिया है। जी हाँ, भारत ने अफ्रीका में कुछ ऐसा कर दिया है जिससे चाइना और पाकिस्तान की दिल की धड़कन मानो थम सी गई है, क्योंकि अगर भारत अपनी चाल में कामयाब हो गया तो यकीन मानिए भारत का तेजस एक नया इतिहास रच देगा और चाइना और पाकिस्तान का JF 17 एक इतिहास बनकर रह जाएगा। अब पूरी खबर क्या है उसे जानने से पहले प्लीज इस वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि हमें आपके लिए और भी ऐसे ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि चाइना का जो JF 17 fighter jet है, ये fighter jet वैसे तो चाइना का है लेकिन इसे पाकिस्तान में असेंबल किया जाता है, इसलिए इस fighter jet को पाकिस्तान अपना fighter jet कहता है। अब होता क्या है कि पाकिस्तान और चाइना इस fighter jet को कुछ देशों में एक्सपोर्ट भी करते हैं, खासकर उन देशों में जिनका मिलिट्री बजट काफी छोटा होता है, जैसे कि अफ्रीका के कुछ देश। और इस fighter jet का जो सबसे बड़ा खरीदार और ऑपरेटर देश है वो है नाइजीरिया। नाइजीरिया के पास इस वक्त अफ्रीकी देशों में सबसे ज्यादा JF 17 fighter jet है और नाइजीरिया की प्लानिंग ये थी कि वो और भी संख्या में चाइना और पाकिस्तान से इस fighter jet को खरीदेगा, जिससे चाइना और पाकिस्तान काफी खुश भी थे क्योंकि चाइना और पाकिस्तान को इससे पैसा मिलता, साथ ही पूरी दुनिया में उनके JF 17 की प्रतिष्ठा और भी ज्यादा बढ़ जाती। लेकिन इन दोनों देशों ने इतने बुरे कर्म किए हैं कि उसका फल तो इन्हें मिलना ही था। चाइना और पाकिस्तान से नाइजीरिया और JF 17 खरीद पाता, उससे पहले ही नाइजीरिया के पुराने JF 17 में खराबियां आना शुरू हो गई और धीरे-धीरे करके ये खराबियां इतनी ज्यादा बढ़ गई कि नाइजीरिया को अपने JF 17 ground करने पड़ गए। जी हाँ, नाइजीरियन ऑफिसर्स ने बताया है कि चाइना और पाकिस्तान के JF 17 का इंजन इतना ज्यादा वाइब्रेट करता है जिससे वो पूरी तरह से स्टेबल नहीं रह पाता और तो और कई बार तो ये बीच में ही बंद हो जाते हैं। इसके रडार्स फ्लाइट के दौरान ही काम करना बंद कर देते हैं। इसकी मिसाइल अपने टारगेट को हिट भी नहीं कर पाती। यहाँ तक कि चाइना ने कई इंजीनियर्स भेजकर JF 17 को ठीक करने की कोशिश भी की, लेकिन वो भी इसे ठीक नहीं कर पाए, जिसके बाद नाइजीरिया ने JF 17 को लेने का प्लान रद्द कर दिया। चाइना और पाकिस्तान ने नाइजीरिया को ये भी ऑफर दिया कि वो उसे JF 17 का ब्लॉक 3 वेरिएंट, जो कि और भी ज्यादा एडवांस है, वो भी दे सकते हैं, लेकिन धोखा खाया नाइजीरिया दोबारा से धोखा नहीं खाना चाहता, इसलिए उसने इस ऑफर को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया। लेकिन बढ़ती सुरक्षा चुनौतियों को देखते हुए नाइजीरिया को जल्द से जल्द लाइट कॉम्बैट कैटेगरी में नए fighter jets की जरूरत है और इसी को देखते हुए भारत ने मौके पर चौका मारते हुए नाइजीरिया को तेजस ऑफर कर दिया। और इस ऑफर के बाद अब जो खबर निकलकर सामने आई है उसे सुनकर आप लोगों का दिल भी खुशी से झूम उठेगा। दरअसल हाल ही में नाइजीरिया की तरफ से ये खबर निकलकर आई है कि वो भारत के साथ तेजस fighter jet की जो नेगोशिएशन कर रहा है वो आखिरी स्टेज में पहुंच चुकी है और जल्दी तेजस fighter jet की डील को लेकर उनकी तरफ से एक बड़ी अनाउंसमेंट की जा सकती है। नाइजीरियन अथॉरिटीज़ की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि भारत अपना तेजस fighter jet Nigeria को लोन पर भी दे सकता है। जैसे कि पिछले साल भारत ने नाइजीरिया को अपने light combat helicopter low interest के साथ लोन पर दिया था। लोन का मतलब है कि नाइजीरिया तेजस पहले ले लेगा और बाद में डील की जो भी कॉस्ट होगी वो कॉस्ट कुछ इंस्टॉलमेंट में नाइजीरिया भारत को कुछ सालों में पे करता रहेगा। प्लान के मुताबिक नाइजीरिया भारत से लगभग 15 तेजस खरीद सकता है, जिनकी कॉस्ट लगभग 500 मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की होगी। इतना ही नहीं, नाइजीरिया के साथ ये डील पक्की करने के लिए भारत नाइजीरिया में तेजस के लिए एक repair and maintenance centre facility भी ओपन करके देगा, जहां पर लगभग तीन सालों तक नाइजीरिया भारत से मिलने वाले तेजस fighter jet की मेंटेनेंस और रिपेयरिंग करवा सकता है। हालांकि नाइजीरिया के साथ चल रही नेगोशिएशन में नाइजीरिया भारत से वो भी ऑफर चाहता है जो भारत ने फिलीपींस को दिया था, मतलब कि तेजस की लोकल प्रोडक्शन भारत की हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड नाइजीरिया में अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेटअप करे और नाइजीरिया के लिए तेजस को वहीं पर उनके देश में ही असेंबल करे। अब ये ऑफर भारत नाइजीरिया को देगा या फिर नहीं, इसके बारे में तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन इतनी बात तो पक्की है कि नाइजीरिया अफ्रीका में तेजस का पहला खरीदार बनेगा, इस बात की पूरी संभावना है। और ये भारत के लिए हुकुम के इक्के के जैसा काम करेगा, क्योंकि अफ्रीका में हर एक देश चाइना के हथियारों से काफ़ी ज़्यादा तंग है। उनकी क्वालिटी और टेक्नोलॉजी इतनी घटिया है कि कई देश तो चीनी कंपनियों को अपने टेंडर्स में बिडिंग करने तक के लिए बैन कर चुके हैं। अब ऐसे में अगर नाइजीरिया तेजस खरीदेगा तो और भी देशों में तेजस को लेकर जो झिझक है वो कम होगी, जिससे और भी देश तेजस को खरीदने में इंटरेस्ट शो करेंगे। और आज जो अफ्रीका की मार्केट चाइना के हाथों में है वो मार्केट भारत के हाथों में होगी, क्योंकि चीजें इसी ढंग से काम करती है। हिस्ट्री में भी ऐसा हो चुका है, राफेल के साथ भी यही हुआ था। साल 2001 में राफेल पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया था, लेकिन फिर भी कोई देश उसे नहीं खरीद रहा था। पर जैसे ही भारत ने राफेल को खरीदा, वैसे ही राफेल को लेकर दुनिया भर के देशों में जिज्ञासा पैदा हुई और सबने भर भर कर राफेल को खरीद लिया। और आज हाल तो ऐसा है कि राफेल के ऑर्डर्स को पूरा करने के लिए फ्रांस के पास प्रोडक्शन लाइन तक कम पड़ गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अफ्रीकी देशों पर भारत की नज़र काफ़ी पहले से है। भारत ने अफ्रीकी देशों के लिए काफ़ी पॉजिटिव स्टेप्स उठाए हैं, जैसे कि कोरोना के समय सबसे पहले और फ्री में वैक्सीन देना, आर्थिक मदद देना, फ्री में खाने पीने का सामान देना, जी ट्वेंटी में अफ्रीकी देशों की पार्टिसिपेशन करवाना, ऐसे कई कामों की वजह से भारत की इमेज अफ्रीकी देशों में काफ़ी पॉजिटिव बनी हुई है। और अब हाल ही में भारत ने अफ्रीकी देशों में अपने डिफेंस अटाचे को तैनात करके अफ्रीकी देशों को एक स्पेशल जेस्चर शो किया है, जिससे ये उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में भारत को इसका खूब फायदा होगा। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत अपने तेजस को एक्सपोर्ट करने में कभी कामयाब हो पाएगा या फिर नहीं? कमेंट करके ज़रूर बताना और जाने से पहले ASV Knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।